So hey guys welcome back to Gtech poly और आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं evaluation of postfix expression. Last lecture में हमने बहुत ही अच्छे से सारे कन्वर्जन अपने कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक लास्ट लेक्चर नहीं देखा है तो पहले उसे जरूर देखें, क्योंकि ये जो कॉन्सेप्ट है उसी से मिलता जुलता इसका इसका भी कॉन्सेप्ट है। तो जब वो पूरे टॉपिक समझ में आ जाएंगे तो ये बहुत ही आसानी से आप लोग समझ पाएंगे, बहुत ही आसानी से इसे एक्सेस कर पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि कौन सा हमारा टॉपिक है और किस तरह से इसे सॉल्व करते हैं। जो हमारा आज का टॉपिक है वो है evaluation of postfix expression. अब इसमें हमारा क्या है, कुछ इस तरह से आपको एक क्वेश्चन दिया रहेगा, इस तरह से आपको एक क्वेश्चन दिया रहेगा जिसके अंतर्गत कुछ ऑपरेंट्स होंगे और क्या होंगे, ऑपरेटर होंगे। तो ऑपरेटर और ऑपरेंट्स का अंतर हमने डिफरेंस दोनों में देख लिया था लास्ट लेक्चर में। यहाँ पे ऑपरेंट्स के फॉर्म में हमारे जो है वो है फाइव सिक्स टू और ये हमारे क्या है ऑपरेटर है, फिर ये क्या है ऑपरेंट है, फिर क्या है ऑपरेटर है। तो यहाँ पे एबीसीडी के फॉर्म में हमारे ऑपरेंट्स नहीं है, यहाँ पे किस फॉर्म में है, डिजिट के फॉर्म में हमारे ऑपरेंट्स हैं। तो बस ये चीज आपको ध्यान में रखना है। तो सबसे पहले इस तरह से आपको क्वेश्चन दिया रहेगा आपके एग्जाम में, आपको क्या करना है, सबसे पहले इसे कॉमा से सेपरेट कर देना है। क्या करना है, कॉमा से सेपरेट कर देना है। क्यों कर देना है इसे, क्योंकि हम अगर कॉमा से सेपरेट नहीं करेंगे तो अक्सर में कंफ्यूजन बना रहता है कि फाइव सिक्स अलग अलग है या फाइव सिक्स एक में मिला के, यानी कि फिफ्टी सिक्स ना कहीं हो जाए, सिक्स टू अलग अलग है या कहीं दोनों साथ में है, सिक्सटी टू ना हो जाए। तो इस तरह से कंफ्यूजन को हम दूर करने के लिए हम क्या कर देना है, इसे कॉमा से सबसे पहले सेपरेट कर देना है अपने समझने के लिए, खुद को समझने के लिए। सॉल्व करने से पहले हम क्या कर देंगे, इसे कॉमा से कुछ इस फॉर्म में सेपरेट कर देंगे। जब आप लोग कॉमा से सेपरेट कर देंगे तो इसके बाद हमें क्या करना है, अपना एल्गोरिथम याद करना है। एल्गोरिथम किस तरह से है, ये आपका इस साइड एल्गोरिथम आपको दिख रहा होगा, ये एल्गोरिथम आपको याद रखना है और इसी के अकॉर्डिंग ये पूरी पूरी टेबल हमारी सॉल्व होने वाली है। तो सबसे पहले इस एल्गोरिथम में क्या है, सबसे पहले स्टेप में क्या हो रहा है, ऐड क्लोजिंग ब्रैकेट, जो पैरेंथेसिस ब्रैकेट है इसका जो क्लोजिंग ब्रैकेट है, क्या कहा जा रहा है इसमें, add closing bracket at the end of expression. जो भी आपको एक्सप्रेशन दी हुई है उसके एंड में क्या करना है, इस क्लोजिंग ब्रैकेट को इंसर्ट कर देना है। सबसे पहले सबसे पहले हमारा काम क्या है, लास्ट में हमें क्लोजिंग ब्रैकेट को इंसर्ट कर देना है अपने एक्सप्रेशन के अंदर। सेकेंड स्टेप में हमारा क्या है, सेकेंड स्टेप में क्या है हमारा कि scan expression from left to right. जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में देखा था कि जितने भी हमारे एक्सप्रेशन है हमने उसे लेफ्ट टू राइट स्कैन करना सीखा था कि किस तरह से लेफ्ट टू राइट एक एक करके स्कैन करेंगे, फिर बाद में उसे इंसर्ट करेंगे अपने टेबल के अंदर। तो फिर दूसरे स्टेप में हमें क्या करना है, scan expression from left to right until, जब तक कि हमारे ये क्लोजिंग ब्रैकेट नहीं आ जाता, एनकाउंटर्ड नहीं हो जाता, तब तक हमें क्या करना है, स्कैन करना है एक एक करके सारे एलिमेंट को। ठीक है, फिर इसमें क्या है, तीसरे स्टेप में क्या हो जाता है, if an operands encountered push stack, यदि कोई ऑपरेंट हमें मिलता है तो इसे क्या करना है, Stack में हमें पुश करना है। कहाँ पे करना है पुश, Stack में। तो मान लो कोई हमें ऑपरेंट मिलता है तो हमें क्या करना है, Stack में पुश कर देना है। और यदि एन ऑपरेटर एनकाउंटर्ड, यदि हमें कोई ऑपरेटर मिलता है तब हमें क्या करना है, हमारे पास उसके लिए दो स्टेप आ जाते हैं, कौन कौन से, एक ए नंबर का और दूसरा क्या है बी नंबर का।
यदि हमें कोई ऑपरेटर मिल जाता है स्कैन करते टाइम तो हमें क्या करना है, पॉप टॉप, हमें पॉप करना है। पॉप का मतलब क्या होता है, डिलीट करना। हमें पॉप करना है टॉप से कितने, दो ऑपरेंट को। कितने ऑपरेंट को, दो ऑपरेंट को हमें टॉप से पॉप कर देना है। फ्रॉम कहाँ से, Stack से। तो जो हमारा Stack के अंतर्गत जो भी यहाँ पे एलिमेंट रखे जाएंगे, तो अगर जैसे ही कोई ऑपरेटर हमें मिल जाता है स्कैन करते टाइम, जैसे मान लो यहाँ पे प्लस मिल गया, हमें क्या करना है, इसके पहले वाले दोनों को, इन दोनों क्या कर देना, पॉप कर देना है। पॉप करने के बाद हमें क्या करना है, operand is denoted by OP1, जो हमारा फर्स्ट वाला पॉप होगा उसे किस किससे डिनोट कर देंगे, OP1 से, और जो हमारा सेकंड पॉप होगा उसे किससे डिनोट कर देंगे, OP2 से, जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में भी इसे देखा था। यहाँ पे जो हमारा फर्स्ट वाला पॉप होगा मतलब रिमूव होगा एलिमेंट, उसे हम किससे डिनोट कर देंगे, OP1 से, और जो हमारा उसके बाद सेकंड वाला एलिमेंट रिमूव होगा या फिर ऐसे बोले पॉप होगा, उसे किससे डिनोट करेंगे, OP2 से। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। फिर हमें क्या करना है, जैसे हम दोनों के यहाँ से पॉप कर देंगे उसके बाद क्या कर देना है, बी नंबर वाले स्टेप में आना है और यहाँ पे क्या है, evaluate OP2 plus OP1। यहाँ पे प्लस का मतलब प्लस नहीं है, इसका मतलब क्या है, ऑपरेटर। तो जो भी ऑपरेटर आपका बीच में आया है उस ऑपरेटर का यहाँ पे यूज करना है। तो OP2, फिर जो यहाँ पे ऑपरेटर मान लो यहाँ पे प्लस आया था तो उसके जगह प्लस कर देंगे, अगर यहाँ पे मल्टीप्लाई आ गया तो इसका जगह मल्टीप्लाई रख देंगे, अगर यहाँ पे डिवाइड आ गया तो इसके जगह हम क्या कर देंगे, डिवाइड रख देंगे। फिर बाद OP1, फिर उसी के अकॉर्डिंग ऑपरेशन परफॉर्म हो जाएगा। फिर जो भी हमारी वैल्यू आएगी हमें अगेन अपने Stack में इंसर्ट कर देना है उन दोनों की जगह पे जो दोनों को हम रिमूव किए थे, ठीक है। ये चीज आपको रखना है। फिर यहाँ पे वही चीज बताया जा रहा है, top of stack is final value. जो भी टॉप के Stack, टॉप Stack में जो Stack के टॉप में वैल्यू होगी वही इसकी क्या होगी, फाइनल वैल्यू होगी। तो इस तरह से हमारा लास्ट हमारा एग्जिट कर जाएगा जो हमारा प्रोग्राम होगा। ये हमारा कुछ इस तरह से एल्गोरिथम है। बस हमें इसी एल्गोरिथम को फॉलो करते हुए अपने इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करना है। तो चलिए इसे स्टेप बाय स्टेप समझ लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें क्या कहा जा रहा है, add parenthesis, closing parenthesis bracket हमें क्या करना है, एक्सप्रेशन के एंड में इंसर्ट कर देना है। तो हमने क्या किया, ये जो एक्सप्रेशन हमें दी गई थी इसे हमने क्या कर दिया, कॉमा सबसे पहले सेपरेट कर दिया अपने समझने के लिए। अब हम क्या करेंगे, लास्ट में ब्रैकेट लगा देंगे। ये हमने लास्ट में ब्रैकेट लगा दिए। फिर बाद में क्या करना है, स्कैन। अब हमें क्या करना है, एक करके स्कैन करना है। तो हमने स्कैन करना है लेफ्ट टू राइट, मतलब लेफ्ट ये है और राइट की साइड है इस साइड है, तो हमें लेफ्ट टू राइट स्कैन करना है कुछ इस फॉर्म में। और सबसे पहले जो भी एलिमेंट स्कैन करते जाएंगे, अगर ऑपरेंट आ रहे हैं तो हमें कहाँ पे रखना है, यहाँ पे रखना है। अगर ऑपरेटर आ जाते हैं तो लो जो हमारे लास्ट के दो वैल्यू हैं उन्हें क्या कर देना, पॉप कर देना है। तो सबसे पहले हम एलिमेंट को अगर स्कैन करेंगे तो सबसे पहले हमारा क्या आ गया, फाइव आ गया। क्या आ गया, फाइव आ गया। फाइव हम कहाँ पे रख देंगे, Stack में अपने इंसर्ट कर देंगे। फिर इसके बाद क्या आ गया हमारा, सिक्स आ गया। सिक्स हम कहाँ पर रख देंगे, यहीं पे कॉमा करके सिक्स। फिर बाद हमारा क्या आ गया, टू आ गया। तो यहाँ पे टू करेंगे, हमारा जो सिंबल आया टू आया, फाइव कॉमा सिक्स कॉमा।
इस तरह से हमारे पुश Stack में क्या हो रहा है, पुश हो रहे हैं एलिमेंट, और इसके बाद हमारा क्या आ गया, प्लस आ गया। अब जैसे ही प्लस आ गया तो इसका मतलब क्या है, हम इसमें आ जाएंगे, और प्लस आते ही हमारा एक्सप्रेशन क्या कह रहा है, if an operator if an operator encounter then हमें क्या करना है, ये चीज स्टेप फॉलो करना है। तो यहाँ पे क्या करना है, जैसे हमारा ऑपरेटर आ जाता है तो हमें क्या करना होगा, दो एलिमेंट को, टू ऑपरेंट फ्रॉम Stack, दो एलिमेंट को जो हमारे Stack पे हैं इन दोनों को हमें क्या करना है, पॉप कर देना है। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को पॉप कर देंगे। सबसे पहले क्या होगा, टू, और दूसरा क्या है, सिक्स। अब जो पहला वाला हमारा रिमूव हुआ तो उसका नाम क्या करना है, ओपी वन, ओपी वन, और दूसरा वाला क्या नाम देना है, ओपी टू। अब इसके बाद हमारा क्या आ रहा है, ओपी टू, फिर ऑपरेटर, फिर ओपी वन। तो ऑपरेटर हमारा कौन सा आया था, प्लस आया था, इसका मतलब क्या है, ये यहाँ पे हमारी वैल्यू क्या हो जाएगी, दोनों की सम हो जाएगी। अगर ओपी टू की वैल्यू रखें तो ओपी टू की वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, ओपी टू की वैल्यू हमारी सिक्स हो गई, और ऑपरेटर हमारा कौन सा आया था, प्लस आया था, तो वही ऑपरेटर यहाँ पे रखेंगे, और फिर क्या रखेंगे, टू है दो, कितना आ गया, आठ। सिक्स प्लस टू का अगर सम करेंगे, ऐड करेंगे तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा। एट को हम कहाँ पे रख देंगे, इन दोनों की जगह में अब हमें इंसर्ट कर देना है। तो यहाँ पे आएगा, यहाँ पे हमारा क्या आया था, प्लस आया था ना, पहले प्लस लिख देता हूँ, नहीं तो स्टेप कंफ्यूजन हो, कंफ्यूज हो जाओगे आप लोग। यहाँ पे हमारा आ गया फाइव कॉमा एट, अब सही है। तो अब हमें क्या करना है, इसके बाद अगर हम देखें तो हमारा प्लस हो गया, इसके बाद हमारा क्या आ गया, मल्टीप्लाई आ गया। तो मल्टीप्लाई भी हमारा क्या है, ऑपरेटर है। अगर फिर से ऑपरेटर आ गया तो फिर से हमें वही काम करना होगा। कौन सा काम, जो लास्ट वाले दो एलिमेंट हैं इन्हें क्या करना है, हमें रिमूव करना होगा। तो इन्हें रिमूव करना होगा तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे हमारा ये स्पेस फुल हो चुका है तो हम दूसरे टेबल में चलते हैं, ठीक है। दूसरे टेबल हमारे हम चलेंगे तो यहाँ पे हमारा क्या आ रहा था, plus five comma eight, plus five comma eight ये आ रहा था। अब हमारे क्या आ गया, मल्टीप्लाई आ गया। हम जैसे यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे, ये मल्टीप्लाई हो गया, तो हमारा ऑपरेटर है, हमें पता है कि जैसे ही ऑपरेटर आ गया हमें क्या करना है, दोनों को पॉप कर देना है। अब दोनों पॉप होंगे तो कहाँ पे जाएंगे, पहला हमारा कौन सा पॉप होगा, एट, फिर उसके बाद कौन सा पॉप होगा, फाइव। पहला वाला जो है उसका नाम क्या देंगे, ओपी वन, ऑपरेंट वन, और दूसरा वाला क्या है, ओपी टू। ओपी का मतलब क्या है, ऑपरेंट। तो यहाँ पे दो हो गए। अब इसके बाद हमें क्या करना है, ये इवेल्युएट करना है ओपी टू, फिर यहाँ पे साइन जो भी हमारा ऑपरेटर आ रहा है, फिर ओपी वन। यहाँ पे साइन हमारा कौन सा आ रहा है, मल्टीप्लाई आ रहा है, तो मल्टीप्लाई मतलब क्या है, यहाँ पे हम करेंगे फाइव मल्टीप्लाई एट, कितना आंसर आ गया, फोर्टी। तो इसके जगह में क्या हो जाएगा, यहाँ पे फोर्टी हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद हमारा क्या आ गया, ट्वेल्व आ गया, हम यहाँ पे हम ट्वेल्व रखेंगे और ट्वेल्व हम डायरेक्ट कहाँ पे इंसर्ट हो जाएगा, यहीं पे हो जाएगा ट्वेल्व इंसर्ट। इसके बाद क्या आ गया हमारा, फोर आ गया। फोर कहाँ पे इंसर्ट होगा, फोर भी यहीं पे इंसर्ट हो जाएगा, फोर कॉमा ट्वेल्व एंड इसके बाद क्या आ गया हमारा, डिवाइड आ गया, तो डिवाइड कहाँ पे इंसर्ट होगा, ये डिवाइड हमारा यहीं पे इंसर्ट हो जाएगा। अब डिवाइड हमारा क्या ऑपरेटर है, और ऑपरेटर हमें पता है कि जैसे ही हमारा ऑपरेटर आता है तो क्या होगा, ऑपरेटर आता है तो दो एलिमेंट ये और ये रिमूव, तो यहाँ पे आ जाएगा पहले फोर, फिर क्या आ जाएगा ट्वेल्व। पहले वाले क्या नाम दे देंगे ओपी वन, दूसरे वाले क्या नाम देंगे टू। और अब दोनों के बीच हमारा ऑपरेटर कौन सा आया था, डिवाइड आया था, दोनों को हम क्या कर देंगे डिवाइड कर देंगे। ओपी टू की वैल्यू कितनी है ट्वेल्व, डिवाइड लगाएंगे और यहाँ पे फोर, कितना आएगा आंसर थ्री। तो इन दोनों की जगह क्या हो जाएगा थ्री हो जाएगा, फोर्टी कॉमा थ्री, सिंपल सा। अब इसके बाद क्या आ रहा है हमारा, फिर से माइनस आ रहा है, यहाँ पे हम लास्ट ब्रैकेट नहीं लगाए, लाल लगा देते हैं इसे। हमारा क्या आ गया माइनस आ गया, अगेन हमारा ऑपरेटर आ गया, तो इसका मतलब क्या है, फिर से हमें दोनों एलिमेंट को क्या करना होगा, पॉप करना होगा। अब यहाँ पे हम पॉप को यहाँ से देख लेते हैं, तो पॉप अगर करना होगा तो हमें क्या, सबसे पहले हमारा कौन सा पॉप होगा थ्री, फिर कौन सा पॉप होगा फोर्टी। अब यहाँ पे जो थ्री है वो क्या है ओपी वन, और फोर्टी है वो क्या है ओपी। अब यहाँ पे हमारा क्या है, इस इसे इवेल्युएट करना है तो किस तरह से होगा, ओपी टू की वैल्यू हमारी कितनी है फोर्टी, फिर हमारा क्या है माइनस, और यहाँ पे क्या है थ्री, तो आंसर कितना आ जाएगा, आंसर कितना आ जाएगा सैंतीस। और यहाँ पे जो हमारा लास्ट आंसर मिलेगा टेबल में इंसर्ट होगा, यही आंसर कहलाएगा। ठीक, तो आई होप आपको ये सारे टॉपिक समझ में आ गए होंगे। अगर लास्ट लेक्चर आप लोगों ने देखा है तो ये टॉपिक और भी अच्छे से तुरंत समझ में आ जाएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिली होगी Internet and web technology को, तो उस प्लेलिस्ट को जरूर एक्सेस करें। वहाँ पे बहुत ही अच्छे सारे टॉपिक कंप्लीट कराए कराए जा रहे हैं आप लोगों के। Thank you so much guys, मिलते हैं बहुत जल्द अपने नेक्स्ट वीडियो में।